हेलो स्टूडेंट्स, आज अपने 12th RBSE Biology का चैप्टर नंबर 6 करने जा रहे हैं, पादपों में जल अवशोषण व रसारोहण। पादपों के लिए जो जल का मुख्य स्रोत होता है वो वर्षा का जल होता है, रेन Water होता है। और वर्षा का जल जो है वो उसको अपने दो तरीके से बांट सकते हैं, दो पार्ट्स में बांट सकते हैं। एक होता है अपवाहित जल, रन अवे Water, और सेकंड होता है मृदा जल, सॉइल Water. अपवाहित जल तो वो होता है कि जैसे मान लो तेज़ बारिश आती है जब, तो बहुत सारा पानी जो है वो बहकर नदियों, झरनों, तालाबों वगैरह में चला जाता है, तो जो किसी भी तरीके से पादपों के लिए उस समय वहाँ पर अवेलेबल नहीं होता, उपलब्ध नहीं होता। तो इस प्रकार के जल को अपने बोलते हैं रन अवे Water या अपवाहित जल। दूसरा जो प्रकार है वो है मृदा जल, यानी कि ऐसा जल जो मृदा ने अवशोषित कर लिया, तो उस जल को अपने बोलेंगे मृदा जल या सॉइल Water. मृदा जल जो है वो तीन तरह का हो सकता है। फर्स्ट जो है अपने पास वो गुरुत्व जल हो सकता है, ग्रेविटेशनल Water बोलते हैं इसको। सेकंड जो है वो आर्द्रता जल हो सकता है, इसको हाइग्रोस्कोपिक Water बोलते हैं। और तीसरा जो है वो केशिका जल हो सकता है, इसको कैपिलरी Water कहते हैं। इन तीन प्रकार का ये जो जल है जिसको अपने सॉइल Water कहा है, तो इसमें से सिर्फ पादपों को जो केशिका जल है वो ही उपलब्ध होता है। गुरुत्व जल और आर्द्रताग्राही जल जो है ये पादपों के लिए उपलब्ध नहीं होता। इसका कारण क्या है कि जैसे नाम से पता लग रहा है, गुरुत्व जल, ग्रेविटेशनल Water, तो ये वो जल था जो मृदा ने अवशोषित किया, लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वो निचली सतहों में चला गया भूमि के, जिससे पादप वहाँ से उसको अवशोषित नहीं कर सकते। सेकंड नंबर जो है आर्द्रताग्राही जल, या जिसको अपने हाइग्रोस्कोपिक Water बोलते हैं, ये वो जल है जो मृदा के कणों की सतह पर चिपक जाता है। फिर से सुनिए, हाइग्रोस्कोपिक Water अपने उसको बोलते हैं जो मृदा के कणों की सतह पर चिपक जाता है और उसे आर्द्रता प्रदान करता है, इसलिए इस जल का नाम क्या है, आर्द्रताग्राही जल। इसको भी जो मृदा से पादप हैं वो अवशोषित नहीं कर सकते, ये मृदा के कणों के साथ इतनी मजबूती से वो बंधा हुआ होता है। तीसरा जो थर्ड टाइप का जिसको पादप अवशोषित कर सकते हैं वो है केशिका जल। केशिका जल क्या होता है कि भूमि के कणों के बीच जो उपस्थित छोटे-छोटे छिद्र होते हैं उनमें जो जल रहता है उनको कहा जाता है केशिका जल। तो इसको पादप अवशोषित कर सकते हैं। उसके बाद कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट लिखे हुए हैं इधर मैंने, होलार्ड, क्रेसार्ड, इकार्ड, ये तीनों के तीनों जो टर्म है वो इसी से रिलेटेड है, सॉइल Water से रिलेटेड है। अपनी बुक में, अपने चैप्टर में नहीं है ये, ये एक्स्ट्रा पॉइंट आपके लिए। होलार्ड क्या होता है कि मृदा में उपस्थित जल की कुल मात्रा, कि मिट्टी में उपस्थित जल की जो कुल मात्रा है, अब कुल मात्रा कौन कौन सी हुई, गुरुत्व जल, आर्द्रताग्राही जल, केशिका जल, इसके अलावा एक और टाइप होता है रसायनानुबंधी जल बोलते हैं उसको, अपने नहीं है वो। तो अपने सीधा सा याद रखना है कि मृदा में उपस्थित जल की कुल मात्रा जो है वो क्या कहलाती है, होलार्ड कहलाती है। सेकंड जो अपने पॉइंट दिया हुआ है क्रेसार्ड। क्रेसाइड मृदा में उपस्थित जल की वो मात्रा है जो पौधों के लिए उपलब्ध होती है। अब पौधों के लिए कौन सा उपलब्ध है? सिर्फ इसमें से केशी का जल उपलब्ध है। तो केशी का जल जो है वो एक तरह से क्या हुआ, क्रेसार्ड हुआ। और थर्ड वन जो है वो है इकार्ड, तो इसका उल्टा हो जाएगा, मृदा में उपस्थित जल की वह मात्रा जो पौधों के लिए उपलब्ध नहीं होती उसको क्या कहते हैं, इकार्ड कहते हैं। तो ये तीन टर्म में इससे रिलेटेड थी, तो ये मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट के रूप में लिख दिया, ये आगे इन फ्यूचर आपको कहीं ना कहीं जरूर काम आएंगी। उसके बाद नेक्स्ट मैंने जैसे बताया था कि सिर्फ केशी का जल ही जो है वो पादपों के लिए उपलब्ध होता है। अब अपने पास नेक्स्ट इसमें जो पॉइंट आता है वो आता है कि जो प्लांट्स होते हैं उनमें जल को अवशोषण करने के लिए कौन-कौन से अंग पाए जाते हैं। प्लांट्स अपने देखा था कि जो जैसे कवक हैं, एल्गी हैं, ब्रायोफाइटा हैं, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, इनमें जो इनके जो सदस्य हैं प्लांट्स में, तो उनमें कौन-कौन से संरचनाएं हैं जो जल को अवशोषित करती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल भी अपने देखते हैं थैलोफाइटा। थैलोफाइटा जिसमें थैलस प्रेजेंट होता है, यानी जड़ तना पत्ती में विभेदित नहीं होता, लाइक इसमें अपने फंजाई एंड एल्गी आएंगे, कवक व शैवाल। तो कवकों व शैवाल की जो शरीर की संपूर्ण सतह है वो ही जल का क्या करती है, अवशोषण करती है। उसके बाद जो ब्रायोफाइटा के सदस्य होते हैं उनमें एक कोशिकीय कुछ में और कुछ में बहुकोशिकीय मूलावास पाए जाते हैं। मूलावास क्या होता है, पिछली अपने इलेवेंथ में देखा था कि जड़ के समान जो संरचनाएं पाई जाती हैं उनको मूलावास या राइजोइड्स बोलते हैं। तो इनमें जल अवशोषण का कार्य जो है वो राइजोइड्स के द्वारा किया जाता है। फिर जो हायर प्लांट्स होते हैं, हायर प्लांट्स का मतलब है जिनमें वेल डेवलप रूट सिस्टम पाया जाता है, लाइक टेरिडोफाइटा जहाँ से जाइलम जो है टिश्यू प्रेजेंस है उसकी, जाइलम मतलब पाया जाता है टेरिडोफाइटा के सदस्यों में। तो जो हायर प्लांट्स हैं टेरिडोफाइटा लाइक जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, तो उनमें वेल डेवलप रूट सिस्टम पाया जाता है, सुविकसित जड़ तंत्र पाया जाता है जिसके द्वारा वो जल का अवशोषण करते हैं। फिर अपने ये भी दे सकते हैं जो प्लांट एक्वेटिक होते हैं, चाहे वो हायर प्लांट ही हो, तो वे अपनी शरीर की सतह द्वारा भी जल का अवशोषण करते हैं। उसके बाद फिर जब बात आती है कि जो हायर प्लांट्स हैं जिनमें वेल डेवलप रूट सिस्टम पाया जाता है, तो क्या उनकी पूरी की पूरी जड़ जो है वो जल अवशोषण का कार्य करेगी? तो ऐसा नहीं होता। जड़ जल व खनिज लवणों का जो अवशोषण है वो जड़ की पूरी सतह नहीं करती। इसको अपने आगे देखते हैं कैसे। मूल को दो क्षेत्रों में बांटा जाता है जो जड़ है, एक होता है उसका तरुण क्षेत्र जिसको यंग रीजन बोलते हैं, सेकंड होता है परिपक्वन क्षेत्र जिसको अपने मैच्योर रीजन कहते हैं। अब तरुण क्षेत्र जो है, यंग रीजन जो है, इसको पुनः चार भागों में बांटा जाता है।
अब वो चार पार्ट कौन कौन से हैं इसके? सबसे पहला पार्ट जो है वो है मूल गोप, इसको रूट कैप बोलते हैं। ये किसी भी जो मूल है कोई भी, उसका बिल्कुल जो शीर्ष पार्ट होता है ये वाला, इसको अपने कहा जाता है मूल गोप। ये क्या करता है, ये इसके ऊपर आवरण बनाने का काम करता है ताकि ये किसकी रक्षा कर सके, मूल शीर्ष की क्या कर सके, रक्षा कर सके। तो रूट कैप जो है ये बिल्कुल शिरस्थ भाग है, ये रक्षात्मक आवरण का निर्माण करता है। सेकंड जो भाग होता है तरुण क्षेत्र का वो होता है मूल शीर्ष, रूट टिप बोलते हैं इसको। ये इस क्षेत्र की जो कोशिकाएं हैं इनमें विभज्योतक ऊतक पाया जाता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू पाया जाता है। और विभज्योतक ऊतक आपको पता है कि कोशिका विभाजन के लिए है, तो इसमें बहुत अधिक संख्या में कोशिका का विभाजन होगा तो बहुत सारी कोशिकाओं का निर्माण होगा, इसलिए इस सेल को विभज्योतकी क्षेत्र या जोन ऑफ सेल डिवीजन, कोशिका विभाजन का क्षेत्र कहा जाता है। नेक्स्ट तीसरा आता है अपने पास दीर्घीकरण क्षेत्र। ये जो आपको लंबे आकार की कोशिकाओं वाला क्षेत्र दिख रहा है, तो इस क्षेत्र की जो कोशिकाएं हैं जब ये वृद्धि करेंगी तो इससे जड़ की जो लंबाई है वो क्या होती है, बढ़ती है। दीर्घीकरण क्षेत्र की रीजन ऑफ एलोंगेशन बोलते हैं इसको। तो ये तीसरा क्षेत्र हुआ जो तरुण क्षेत्र का पार्ट है। चौथा जो भाग होता है वो होता है मूल रोम क्षेत्र। एक्चुअल में अपनी बुक में ये दिया हुआ है कि मूल रोम क्षेत्र अलग से दिया हुआ है। रेफरेंस बुक ये कहती है कि जो मैच्योर रीजन होता है उसकी ही कुछ कोशिकाएं, वृद्धनशील कोशिकाएं बाहर की ओर बढ़कर मूल रोमों का क्या करती है, निर्माण करती है। तो अपने अलग दिए हुए तो अपने ये पढ़ेंगे कि मूल रोम क्षेत्र, मूल रोम प्रेजेंट होते हैं इसके अंदर, और इसका कार्य जो होता है वो जल अवशोषण का होता है। ये आपको जो ऊपर रीजन दिखाई दे रहा है, ये वाला जो क्षेत्र है ये कौन सा है, मूल रोम। और इसके पीछे जो भाग है वो कौन सी कोशिकाओं का बना होता है, परिपक्वन। अब इसका नाम परिपक्वन क्यों रखा गया? ये तो जो चारों के चारों पार्ट थे, मूल गोप, मूल शीर्ष, दीर्घीकरण, मूल रोम क्षेत्र, ये तरुण क्षेत्र के भाग थे, और इसके पीछे वाला भाग जो होता है उसको परिपक्वन क्षेत्र बोलते हैं। परिपक्वन मैच्योर रीजन इसलिए बोला गया क्योंकि इस क्षेत्र की कोशिकाएं जो है वो लिग्निन व सुबेरिन, ध्यान से सुनिएगा, लिग्निन व सुबेरिन के जमाव के कारण जल के लिए अपारगम्य हो जाती है। इलेवंथ में भी आपको बताया गया था कि जहां लिग्निन और सुबेरिन होगा वहां वो क्षेत्र जल के लिए इम्परमिएबल अपारगम्य होगा, तो इसलिए इस क्षेत्र को परिपक्वन या मैच्योर रीजन कहा जाता है। और दूसरा कारण ये है कि यहाँ की कोशिकाएं जो है वो कोशिका विभाजन नहीं करती, तो इस क्षेत्र की कोशिकाएं लिग्निन व सुबेरिन के जमाव के कारण जल के लिए अपारगम्य होती हैं। तो ये अपने मूल के क्षेत्रों की बात हुई। अब अपने नेक्स्ट टॉपिक जो इसमें है वो है जल अवशोषण की क्रियाविधि। तो एक क्रेमर नाम का साइंटिस्ट था, उसने पौधों में जल अवशोषण को दो प्रकार से जो वर्णित किया, एक निष्क्रिय जल अवशोषण और एक सक्रिय जल अवशोषण। पहले को बोलते हैं पैसिव वाटर एब्जॉर्प्शन और सेकंड जो है वो है एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन। इन दोनों के बारे में आपको मैं एक सिंपल सी बात बता दूं। पैसिव वाटर एब्जॉर्प्शन जो है इसमें किसी भी प्रकार की एटीपी खर्च नहीं होती।
और एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन जो है इसके लिए आपको प्लांट्स को एटीपी जो है वो खर्च करनी पड़ेगी। ये इनके लिए सिंपल बात है। अब इनको आगे कैसे अपने डिटेल में समझते हैं तो वो देखिए। सबसे फर्स्ट अपने पास है निष्क्रिय जल अवशोषण। देखिए, अगर पादपों द्वारा जल अवशोषण जो हो रहा है उसके लिए जो कारण, जो फैक्टर काम कर रहा है वो कोई वायवीय पार्ट हो, वायवीय भाग हो, एरियल पार्ट हो। मतलब देखिए, ये जैसे एक प्लांट है, इस पर ये पत्ती लगी हुई है और इस प्लांट की ये रूट्स हैं। अब रूट्स यहाँ से जो जल है उसका अवशोषण कर रही है और इस अवशोषण का जो कारण है वो यहाँ पर बन रहा है, यानी पादप के कौन से भाग में बन रहा है, एरियल पार्ट में, वायवीय भागों में बन रहा है। तो इस प्रकार का जो जल अवशोषण है वो कहलाता है कैसा जल अवशोषण है, निष्क्रिय जल अवशोषण। देखो कैसे ये हुआ, क्यों, ये अपने इसके मैकेनिज्म में पढ़ेंगे। एक्चुअल में प्लांट, कोई भी प्लांट है उसमें रूट से लेकर प्लांट का जो बिल्कुल टिप पार्ट है, हर एक जो उसकी शाखाएं हैं उसके टिप पार्ट पर जल का एक अटूट स्तंभ पाया जाता है। यहाँ से लेकर इस पूरे भाग में जल का एक जो कहीं से भी टूटा हुआ नहीं होता, अटूट जल स्तंभ पाया जाता है। जब ये पत्तियां यहाँ से वाष्पोत्सर्जन करेंगी, ट्रांसपीरेशन करेंगी, तो यहाँ पर जल की कमी होगी और जल की कमी होने के कारण इस पत्ती की जो शिराएं हैं उनमें एक विशेष प्रकार का तनाव, एक विशेष प्रकार का टेंशन जो है वो क्रिएट होता है, उत्पन्न होता है। ये जो तनाव है ये नेगेटिव प्रकार का होता है, इसको ऋणात्मक तनाव या चूषण दाब भी कहा जाता है, इसको इसको ट्रांसपीरेशन पुल भी कहते हैं, वाष्पोत्सर्जन कर्षण बोलते हैं इसको। फिर से सुनिए, पादपों में जड़ों से लेकर तने में से होता हुआ पत्तियों के शीर्ष भाग तक एक अटूट जल स्तंभ पाया जाता है। जब पत्तियां यहाँ से वाष्पोत्सर्जन द्वारा जल की हानि होती है उनमें, तो इन पत्ती की शिराओं में एक विशेष प्रकार का तनाव उत्पन्न होता है जो ऋणात्मक प्रकार का होता है। इसे चूषण दाब, वाष्पोत्सर्जन कर्षण भी कहा जाता है। इसके कारण ये तनाव ऊपर से नीचे की ओर आता हुआ तने के जल स्तंभ में से होता हुआ जड़ों तक पहुंचता है और जैसे जड़ों तक पहुंचता है तो इस तनाव को, इस टेंशन को कम करने के लिए मूल रोम जो है वो जल का क्या करते हैं, अवशोषण करते हैं। ये विधि कहलाती है कौन सी विधि, निष्क्रिय जल अवशोषण विधि। अब इसको अपने पढ़ते हैं। जल, जब जल अवशोषण के कारक पादप के वायवीय भाग अर्थात पत्तियों में स्थित होते हैं तो जड़ की कोशिकाएं केवल मार्ग का काम करती हैं, यानी कारक जो फैक्टर लग रहा है वो कहाँ से लग रहा है, पत्तियों से लग रहे हैं, और जड़ की कोशिकाएं जो है वो सिर्फ जल को क्या प्रदान कर रही हैं, रास्ता दे रही हैं। तो इस प्रकार का जो जल अवशोषण है वो कहलाता है निष्क्रिय जल अवशोषण। पादपों में जो अवशोषित जल होता है उसकी छियानवे से अट्ठानवे प्रतिशत जो मात्रा है वो इसी विधि द्वारा अवशोषित की जाती है। और स्टार्टिंग में बताया था इस क्रिया के लिए किसी भी प्रकार की एटीपी की आवश्यकता नहीं होती। अब निष्क्रिय जल अवशोषण की क्रियाविधि।
पौधे के वायवीय भाग जैसे पत्तियां से वाष्पोत्सर्जन की क्रिया द्वारा जल हानि होने से पत्तियों की शिराओं में एक टेंशन या तनाव उत्पन्न होता है। ये तनाव नेगेटिव होता है। इसे चूषण दाब या वाष्पोत्सर्जन खिंचाव, ये एक थ्योरी भी आगे अपने पढ़ेंगे इस चैप्टर में लास्ट में, ट्रांसपीरेशन पुल कहते हैं। ये तनाव पत्तियों की शिराओं से तने के जल स्तंभ, जल स्तंभ जो बताया कि जड़ों से लेकर शिखर भाग तक एक अटूट जल का स्तंभ पाया जाता है, स्टैंड पाया जाता है। यह तनाव पत्तियों की शिराओं से होता हुआ जल स्तंभ से होता हुआ मूलों तक पहुंचता है। इस तनाव के कारण मूल रोम जो हैं वो मृदा से जल का को स्वतः ही क्या कर लेते हैं, खींच लेते हैं। और इस थियरी के रूप में, इस थियरी के संबंध में प्रमाण भी मिलता है। अपने देखते हैं कि जब वाष्पोत्सर्जन अधिक हो रहा होगा तो उस समय पादप जो है सर्वाधिक जल अवशोषण करते हैं। और इसका यही कारण है क्योंकि ऊपर से जितना जल जो है वो बाहर जा रहा है वाष्प के रूप में, तो नीचे से उतना ही जल को क्या किया जाता है, खींचा जाता है। तो इस प्रकार का जो जल अवशोषण है वो कहलाता है निष्क्रिय जल अवशोषण, पैसिव वाटर एब्जॉर्प्शन। सेकंड जो अपने पास है वो है सक्रिय जल अवशोषण, एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन। ये उसका उल्टा हो जाएगा। वहाँ पर जो कारक थे वो वायवीय पार्ट में काम कर रहे थे, यहाँ जो कारक होंगे वो मूल की कोशिकाओं में लगेंगे। तो देखिए, जब जल अवशोषण के कारक या बल मूल की कोशिकाओं में उपस्थित होते हैं तथा मूल की कोशिकाएं सक्रिय रूप से जल अवशोषण में भाग लेती हैं तो इसे सक्रिय जल अवशोषण कहते हैं। तो वो 96 टू 98% था, तो ये 2 से 4% जो मात्रा है अवशोषण की वो इस विधि से संपन्न होती है और इस कार्य के लिए एटीपी खर्च होती है। अब इसकी क्रियाविधि क्या है? यह अधिकतर उस समय होता है जब वाष्पोत्सर्जन नहीं होता, मोस्टली ये रात्रि के समय होता है। दूसरी बात, इस अवशोषण के लिए मूलों में उपस्थित जो जल स्तंभ है, क्योंकि जल स्तंभ तो मूल से लेकर बिल्कुल शिखर तक पाया जाता है, तो जो मूलों में जल स्तंभ उपस्थित है उसमें एक विशेष प्रकार का बल उत्पन्न होता है, धनात्मक बल उत्पन्न होता है। ये क्यों होता है, ये आगे अपने जब असेंट ऑफ सैप पढ़ेंगे, रसारोहण पढ़ेंगे तो ये वहाँ पर आएगा। तो जल स्तंभ में एक विशेष प्रकार का धनात्मक बल उत्पन्न होता है जिसे मूल दाब या रूट प्रेशर कहते हैं। ये ध्यान रखना, इस अवशोषण के लिए मूल में उपस्थित जल स्तंभ में एक धनात्मक, वहाँ वहाँ ऋणात्मक था, एक धनात्मक बल उत्पन्न होता है जिसे मूल दाब कहते हैं। इसी के कारण मूल जो है वो मृदा जल को बलपूर्वक अवशोषित करती है। और जब यहाँ पर किसी चीज़ को फोर्सफुली खींचा जाएगा तो इस कार्य के लिए किसकी आवश्यकता होगी, एटीपी की आवश्यकता पड़ती है। जैसे आप सिंपली समझिए कि आपको अगर आप फोर्सफुली नीचे से पानी को ऊपर टंकी में चढ़ाना चाहते हो तो इसके लिए आपको एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी जो विद्युत मोटर के थ्रू आप चढ़ाओगे। तो उसी प्रकार जब ये फोर्सफुली उसको खींचती है, अवशोषित करती है, तो इस कार्य के लिए इसको एटीपी की ज़रूरत पड़ेगी। और एटीपी कौन प्रोवाइड करेगा?
जड़ में स्थित श्वसनशील कोशिकाएं, क्योंकि एटीपी का निर्माण किससे होता है, श्वसन की प्रक्रिया द्वारा एटीपी का निर्माण होता है, अपने जानते हैं ऊर्जा का निर्माण। तो जड़ की जो श्वसनशील कोशिकाएं हैं, श्वसन करने वाली कोशिकाएं हैं, वो इस कार्य हेतु एटीपी को उपलब्ध करवाती है और इस प्रकार का जो अवशोषण है वो कहलाता है निष्क्रिय सॉरी सक्रिय जल अवशोषण, active water absorption. Okay students, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट इस चैप्टर में अपने जो है वो अगली क्लास में वो पादपों में जल का जो मार्ग है कि मूल रोमों में जो जल अवशोषित किया जाता है वो किस किस मार्ग के थ्रू जाइलम तक पहुंचता है ताकि जाइलम उसको आगे तक पहुंचा सके। और फिर नेक्स्ट जो है वो Ascent of Sap, क्योंकि अपने जल को जब, जब से ही जाइलम तक पहुंचाएंगे तो वो जाइलम उसको ऊपर सारे भागों तक पहुंचाने का जो काम करता है उसको अपने Ascent of Sap या रसारोहण कहेंगे। तो ये अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।